Delhi के Burari इलाके के जगतपुर गांव में एक घर में तेंदुए के पहुंचने से सनसनी फैल गई। मौके से आपको सीधे तस्वीर दिखाते हैं। हमारी मौजूदगी जगतपुर गांव के उस घर के सामने है जो आप हरे रंग का घर देख रहे हैं। दरअसल इसी के भीतर जो है तेंदुआ आज सुबह 6 बजे पहुंचा और बताया जा रहा है कि कई लोगों को उस तेंदुए ने घायल कर दिया। और जब इलाके में लोगों को जानकारी मिली कि यहाँ पर तेंदुआ पहुंच गया है तो कुछ लोगों ने लाठी डंडों से उसको पीट कर एक कमरे में बंद कर दिया। और अभी आप मौके पर देखेंगे तो वन विभाग की गाड़ी यहाँ पर मौजूद है जो कि रेस्क्यू के काम में लगी है। उस तेंदुए को यहाँ से निकालने की जद्दोजहद जारी है। आप देखेंगे यहाँ पर जो पैरामिलिट्री के कुछ जवान हैं वो भी यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा वन विभाग की गाड़ी यहाँ पर नज़र आ रही है, दिल्ली पुलिस के जवान हैं, फायर डिपार्टमेंट के लोग हैं। तो तमाम पूरी कोशिशें हैं कि इस तेंदुए को निकाला जाए यहाँ से, क्योंकि जब तेंदुआ यहाँ पर पहुँचा था तो कई लोगों को उसने घायल किया, तेंदुए ने हमला कर दिया और उसके बाद इलाके में एक अफरा तफरी का माहौल भी फैल गया। और अभी अगर मैं आपको दिखाऊं, इस पूरे इलाके में आप देखेंगे भीड़ भाड़ यहाँ पर जमा है। लोग उत्सुकता से देख भी रहे हैं कि आखिर कब तक ये रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा चलेगा, कब तक तेंदुए को यहाँ से निकाल लिया जाएगा। आप एक बार तस्वीर आपको कमलदेव दिखाएंगे। छतों पर लोग तमाशबीन एक तरह से बने हुए हैं, देख रहे हैं कि किस तरीके से तेंदुए को निकाला जा रहा है। अब से थोड़ी देर पहले यहाँ पर जो वन विभाग की टीम है वो यहाँ पर पहुँची है। एक तस्वीर इधर से दिखाने की कोशिश करेंगे किस तरह से यहाँ पर पुलिस ने बंदोबस्त भी किए हुए हैं, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन यहाँ पर करने के। आप देखिए पुलिस यहाँ पर मौजूद आपको नज़र आई है और जो मोहल्ले के लोग हैं, इलाके के लोग हैं, वो यहाँ पर जमा हैं। ये आप देखिए यहाँ पर तस्वीर किस तरह से यहाँ पर बनी हुई है। और इसी घर में बताया जा रहा है जो तेंदुआ है वो यहाँ पर मौजूद है। यहाँ सर इसी स्टिक से मारा गया था। आप यहीं रहते हैं क्या?
हाँ जी, हाँ जी।
थोड़ा बताइए कब की घटना है, थोड़ा सा बता दीजिए।
ये सुबह 5 बजे की है।
हाँ
सुबह 5 बजे यहाँ बैक साइड में 8-7 लड़कों के जख्मी कर दिए और फिर यहाँ से करके अंदर इस कमरे में बढ़ गया।
हाँ, अच्छा।
उस कमरे में 2-3 बच्चे थे, औरत थी, सारा
तो कितने लोगों पर अटैक किया, कुछ जानकारी मिल रही है?
10 से 12 लोग हैं।
कोई सीरियसली इंजर्ड तो नहीं?
नहीं, सीरियस तो नहीं है पर काफ़ी जख्मी है। मतलब
ये स्टिक भी आपके हाथ में नज़र आ रही है, इसी से आपने भी?
इसी से नहीं, यहाँ जो पड़ोस में सभी ने मारा भगाने के लिए बच्चों के हमला कर दिए सब पे, बच्चों पे।
हाँ। तो अभी कितनी देर हो गई यहाँ पर वन विभाग की टीम को पहुँचे हुए और कब से अभी तक क्या क्या
ये सुबह ये 9 बजे से आई ओड है वन विभाग टीम, अभी कोई कार्रवाई नहीं हुई।
अभी कोई कार्रवाई नहीं हुई?
अभी कोई कार्रवाई नहीं अभी कर रहे।
तो क्या अभी वो उसको कुछ बेहोश किया गया है या क्या अभी तेंदुए को?
अभी अंदर की सूचना कुछ नहीं है, अभी कोई नहीं, कुछ भी नहीं है।
अजी कोई सूचना नहीं है। क्या नाम है आपका?
अनिल कुमार।
देखिए अनिल कुमार हैं जो कि यहाँ के लोकल हैं, स्थानीय निवासी हैं, जो कि बता रहे हैं कि करीब 9 बजे से यहाँ पर वन विभाग की टीम पहुँची हुई है और लगातार रेस्क्यू करने का काम यहाँ पर चल रहा है। आप तस्वीर देखकर समझ सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर पुलिस और अर्धसैनिक बलों के जवान यहाँ पर मौजूद हैं और जो इलाके के लोग हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं कि यहाँ से इस तेंदुए को जल्द से जल्द निकाला जाए और जो ख़तरा यहाँ पर बना हुआ है वो टल जाए। कैमरा पर्सन कमलदेव के साथ जावेद मंसूरी, News18 India, Delhi.